Hey everyone, this is Simran and welcome to IGNOU epathshala. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे और अपने घर में एकदम सेफ होंगे। सो, आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अपने रिमेनिंग टॉपिक्स जो कि थे कंपोनेंट्स ऑफ फॉरेन Environment. लेकिन इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़, मैंने इससे पहले दो वीडियोस ऑलरेडी अपलोड कर रखे हैं तो आप उनको ज़रूर देखिएगा और चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो, समझते हैं Socio-cultural Environment क्या होता है और इसका बिजनेस पे क्या इम्पैक्ट पड़ता है। अब सोशियो और कल्चरल का क्या मतलब होता है? सोशियो मतलब क्या होता है? हमारी सोसाइटी। और कल्चरल का क्या मतलब होता है? मॉरल, लॉज, कस्टम्स, ट्रेडिशंस, ठीक है, जो कि हम एक सोसाइटी से अडाप्ट करते हैं। अब Socio-cultural Environment का क्या इम्पैक्ट पड़ता है बिजनेस पे, इसको हम समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमको पता है या बिजनेस फर्म्स को भी पता है कि इंडिया में एथनिक वियर का ज़्यादा ट्रेंड है, ठीक है, तो वो उस हिसाब से यहाँ पे प्रोडक्शन करते हैं। लेकिन अगर कोई बिजनेस यूनिट फॉरेन कंट्री में लगाना चाहता है तो उसके लिए उसको वेस्टर्न क्लोथ्स का ज़्यादा प्रोडक्शन करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इंडिया का कल्चर और फॉरेन कंट्री का कल्चर दोनों ही अलग है, ठीक है। तो इसीलिए बिजनेस को ये सब चीज़ों को एनालाइज करने की ज़रूरत है कि कहाँ पे कैसा कल्चर, कैसा ट्रेडिशन फॉलो हो रहा है, लोगों का क्या टेस्ट है, कैसी प्रेफरेंसेस हैं, इन सब चीज़ों को ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा Socio-cultural Environment. अब समझते हैं एलिमेंट्स ऑफ कल्चर। कौन से ऐसे एलिमेंट्स हैं जो कल्चर को इम्पैक्ट करते हैं, ठीक है। क्या क्या है? Language, aesthetics, education, religion and superstition, attitude and values, material culture, social groups and organization, business customs and practices. एक एक करके इन सबको समझते हैं, ठीक। सो, सबसे पहले है हमारा लैंग्वेज। लैंग्वेज क्या है? It is a medium of communication and business is not possible without communication. जैसा कि हमको पता है कि लैंग्वेज क्या है, एक मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन है, ठीक है। तो वर्ल्ड में कई अलग तरह की लैंग्वेजेस बोली जाती हैं, तो बिजनेस फर्म को इस चीज़ को एनालाइज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि वो जिस सोसाइटी में या जिस कंट्री में ऑपरेट करना चाह रहा है, अपने ऑपरेशंस फॉलो करना चाह रहा है, वहाँ पे लैंग्वेज कैसी यूज़ की जाती है, ठीक है, क्योंकि हर जगह अलग-अलग लैंग्वेज बोली जाती है, ठीक। तो बिजनेस को अपने एडवर्टीजमेंट या प्रमोशंस में, ब्रांडिंग में और पैकेजिंग में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक। तो बिजनेस को लैंग्वेज के ऊपर काफ़ी ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। दूसरी चीज़ कि ये भी कि हर जगह की लैंग्वेज पैटर्न अलग होता है। अगर कोई वर्ड हमारी इंडिया की इंडियन लैंग्वेज में अप्रोप्रिएट है तो हो सकता है इंग्लिश में वो उस वर्ड का मीनिंग इनअप्रोप्रिएट हो या लोगों को अजीब लगे, ठीक। तो बिजनेस फर्म को इस चीज़ का भी ध्यान देना पड़ेगा कि वो अपने पैकेजिंग में या ब्रांड प्रमोशन में कोई ऐसा वर्ड्स का यूज़ ना करें, अपने होर्डिंग्स में या अपने लोगों में कोई ऐसे वर्ड का इस्तेमाल ना करें जो कि अदर कंट्रीज के लोगों को डिफेंड करे, ठीक है। तो लैंग्वेज एक बहुत मेजर रोल प्ले करता है हमारे फॉरेन Environment में।
अब समझते हैं एस्थेटिक्स क्या होता है। एस्थेटिक्स का क्या मतलब होता है? ब्यूटी एंड गुड टेस्ट और किस कॉन्टेक्स्ट में? म्यूज़िक, आर्ट, ड्रामा, डांसिंग, ठीक है। तो एस्थेटिक्स का क्या मतलब हुआ? ब्यूटी या गुड टेस्ट। अब इसको एक एग्जांपल से समझते हैं कि एस्थेटिक्स का क्या रोल है हमारे फॉरेन Environment में। फॉर एग्जाम्पल हम इंडियन कॉन्टेक्स्ट की बात करते हैं। हिंदूज में जनरली बोला जाता है कि ब्लैक क्लोथ्स पहन के पूजा नहीं करनी चाहिए, ठीक है। तो एक तरह से यहाँ हम लोग में क्या माना जाता है, थोड़ा बैड कलर, लेकिन हो सकता है दूसरे रिलीजन में ये गुड लक माना जाता हो, ठीक है। तो बिजनेस फर्म को ये एनालाइज करने की जरूरत है कि वो किस सोसाइटी में ऑपरेट कर रहे हैं और वहाँ पे लोगों का कैसा टेस्ट है, ठीक। फॉर एग्जाम्पल हम एक और एग्जाम्पल लेके समझते हैं। कोई एक प्रोडक्ट है, उसकी पैकेजिंग काफ़ी ज़्यादा डार्क कलर में है, ठीक है, और हो सकता है बिजनेस एक ऐसी जगह पे वर्क कर रहा हो जहाँ पे लोगों को काफ़ी सोबर और लाइट कलर्स पसंद है, ठीक है। तो वो प्रोडक्ट वहाँ पे इतना ज़्यादा मार्केट नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि वहाँ के लोगों के टेस्ट और प्रेफरेंस क्या है, अलग है। तो बिजनेस फर्म को इस चीज़ को एनालाइज करना पड़ेगा कि वो किस सोसाइटी या किस मार्केट में काम कर रहा है, जहाँ पे जैसी रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से अपने प्रोडक्ट को लॉन्च करे, क्योंकि अगर ऐसी चीज़ों को निकालेगा तो बिजनेस फर्म को सिर्फ लॉस होगा और वो ग्रो नहीं कर पाएगा, ठीक है। अब समझते हैं एजुकेशन का क्या रोल है। तो एजुकेशन क्या है? It is a transmission of skills, ideas and attitudes, ठीक है। तो एजुकेशन का बहुत ही मेजर रोल है इस फॉरेन Environment में, और ये टू पर्सपेक्टिव से है, जिस सोसाइटी में बिजनेस काम कर रहे हैं और उनके खुद फर्म्स में। अब फर्म्स में कैसे, अगर लेबर आपका स्किल्ड होगा तो वो आपकी मशीनरी को अच्छे से चला पाएगा, उसको ज़्यादा नॉलेज होगी, उसकी टेक्नोलॉजी एनहांसमेंट रहेगा तो उसको पता है कि टेक्नोलॉजी का कैसे यूज़ करना है और मशीन्स को कैसे चलाना है, तो वियर एंड टीयर कम होगा, ठीक है। अब सोसाइटी के पर्सपेक्टिव्स देखें जहाँ बिजनेस को ऑपरेट करना है। अब बिजनेस को ये देखना ज़रूरी है कि मार्केट जिसमें वो ऑपरेट कर रहे हैं वो लिटरेट है या इलिटरेट है। अगर मार्केट इलिटरेट है तो बिजनेस को रिटर्न फॉर्म्स में अपने एडवर्टीजमेंट्स को कम दिखाना चाहिए, बल्कि किसमें दिखाना चाहिए, ज़्यादा पिक्चर्स के फॉर्म्स में, जिससे लोगों तक चीज़ों को, चीज़ें पहुंच पाएँ, लोग समझ पाएँ कर, क्या बिजनेस कन्वे करना चाह रहा है, ठीक है। लेकिन अगर मार्केट लिटरेट है तो बिजनेस अपने एडवर्टीजमेंट कैंपेन्स उस हिसाब से चला सकता है, ठीक। तो एजुकेशन का भी ध्यान बिजनेस को रखना पड़ेगा और मार्केट को एनालाइज करना पड़ेगा कि उसकी मार्केट कैसी है, हाईली एजुकेटेड है या इलिटरेट है, ठीक है। नाउ रिलीजन, रिलीजन का क्या रोल होता है फॉरेन Environment में। अब रिलीजन क्या होता है, मॉरल एंड एथिकल वैल्यूज होती हैं जो कि लोगों के एटीट्यूड, हैबिट्स और आउटलुक या लाइफस्टाइल को बदलती हैं, ठीक है। अब रिलीजन का क्या रोल है हमारे बिजनेस Environment में या फॉरेन Environment, इसको समझते हैं।
एक बहुत ही इजी एग्जांपल लेते हैं मैकडी का, ठीक। मैकडी क्या है, फॉरेन कंट्री में पहले इस्टेब्लिश थी, ठीक। तो वहाँ पे जो टिक्की दे, देती थी वो क्या रहती थी, बेसिकली नॉन वेज मटेरियल पे रहती थी। लेकिन जब उसने इंडियन मार्केट को एक्सप्लोर करने की सोची तो उसने अपने प्रोडक्ट में क्या चेंजेस किए और वेज टिक्की लाने के सोचा। वो क्यों किया? क्योंकि उसने इंडियन मार्केट को एनालाइज किया था, देखा कि इंडियन मार्केट में किस चीज़ का ज़्यादा ट्रेंड है या लोग क्या कंज्यूम करना ज़्यादा पसंद करते हैं, ठीक है। तो उसने मार्केट को एनालाइज किया, काफ़ी रिसर्च की, तब उनको ये समझ में आया होगा कि यहाँ पे क्या बिक सकता है, ठीक है। तो ऐसे ही बिजनेस को काफ़ी चीज़ों को एनालाइज करने की ज़रूरत है कि कैसे कंजम्पशन पैटर्न्स है लोगों के, कैसी फूड हैबिट्स है, ड्रेसिंग स्टाइल कैसा है लोगों का, और उस हिसाब से अपने प्रोडक्ट्स को लॉन्च करना चाहिए, ठीक है। और ज़रूरत पड़ने पर उनमें चेंजेस भी लाने चाहिए जैसे जैसे वो जिस जिस कंट्री में या जिस मार्केट में वो एंट्री ले रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा religion. Next is attitude and beliefs. अब एटीट्यूड क्या है? Attitude can be defined as an affective reaction to a person, object, idea और एक्टिविटी। तो एटीट्यूड क्या है? एक इफेक्टिव रिएक्शन है, ठीक है। अब ये रिएक्शन पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। अगर हम बिजनेस फर्म की बात करें तो अगर बिजनेस फर्म के अंदर जो एम्प्लॉयज़ हैं या वर्किंग Environment है, अगर वहाँ पे लोगों का एटीट्यूड पॉजिटिव होगा तो क्या होगा, प्रोडक्शन अच्छा होगा, जो एम्प्लॉयज़ हैं वो काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाइड फील करेंगे, ठीक है, और काफ़ी एनर्जाइज फील करेंगे। लेकिन अगर वहीं बिजनेस फर्म में लोगों का एटीट्यूड नेगेटिव होगा तो वर्किंग कंडीशंस भी ख़राब होंगी और वहाँ प्रोडक्शन भी उस स्केल पे नहीं हो पाएगा, ठीक है। और बिलीफ क्या है? Belief is the descriptive thought held about something based on opinion, knowledge और फेथ। बेसिकली क्या है, एक व्यू पॉइंट होता है किसी ऑब्जेक्ट, आइडिया या लोगों के ऊपर। अब एटीट्यूड एंड बिलीफ्स का क्या असर होता है फॉरेन Environment में, इसको समझते हैं एक एग्जाम्पल से, ठीक है। जैसा कि आप सब जानते हैं इस टाइम ये लॉकडाउन पीरियड चल रहा है, ठीक है। तो हम जितने भी ट्रांजैक्शंस कर रहे हैं वो बेसिकली कोशिश कर रहे हैं कि ऑनलाइन करें, ठीक है। अब ये जो बिजनेस फर्म्स हैं जिन्होंने ये पेमेंट गेटवे लाया, इन्होंने कुछ सोचा होगा, मार्केट रिसर्च करी होगी, उनको लगा होगा कि अगर हम ऐसा कुछ मार्केट में लेके आते हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। और ये इंडिया में इतनी जल्दी क्यों ट्रेंड किया, क्यों? इसलिए क्योंकि मैक्सिमम जनरेशन या मैक्सिमम परसेंटेज ऑफ पीपल जो हैं वो क्या हैं, यंगस्टर्स हैं, ठीक है। तो यंगस्टर्स को पेपर मनी से ज़्यादा अच्छा क्या लगता है, प्लास्टिक मनी। तो उन्होंने क्या किया, इंडियन मार्केट को एनालाइज किया, समझा और फिर उस हिसाब से उन्होंने एक पेमेंट गेटवे ले आए जिसके थ्रू आप घर बैठे ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं, ठीक। वहीं आप देखिए अगर आपके पेरेंट्स की बात करें, ठीक है, मेरे खुद फादर की बात करें, तो वो जल, जल्दी प्लास्टिक मनी को प्रेफर नहीं करते, वो सोचते हैं कि पेपर मनी से काम चल जाए, ठीक। लेकिन अब जो जनरेशन है, जो हमारी यंगस्टर्स की जनरेशन है, वो क्या प्रेफर करती है? Plastic money in comparison to paper money. तो ये क्या हुआ था कि बिजनेस ने मार्केट को एनालाइज किया था और उन्होंने देखा था कि लोगों का एटीट्यूड क्या है, उस चीज़ को लेके उनका ओपिनियन क्या है, व्यू पॉइंट क्या है, फिर उन्होंने उस हिसाब से मार्केट कैप्चर कर ली, ठीक है। तो ये मेन रोल प्ले करता है हमारे फॉरेन Environment में। Next is Political Environment. अब Political Environment क्या होता है? The government reserves the right of allowing a foreign firm to operate in the country as well as laying down the manner in which a foreign firm can conduct business, ठीक है। तो बेसिकली Political Environment में क्या होता है, जहाँ पे गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशंस चलते हैं, ठीक। To gain the insight into a foreign country political environment, one needs to analyze following factors, और इन फॉलोइंग फैक्टर्स पे ध्यान देने की जरूरत होती है। पहला क्या है? Forms of government and political party system. अब यहाँ पे क्या समझने वाली बात है कि कैसा पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम वहाँ उस कंट्री का फॉलो होता है। अगर सिंगल पार्टी, अगर सिंगल रूलिंग पार्टी है तो उनकी पॉलिसीज। सबसे पहला पॉइंट है form of government and political party system. कोई भी बिजनेस फर्म को फॉरेन कंट्री में इन्वेस्टमेंट करने से पहले या फॉरेन मार्केट में एंट्री लेने से पहले ये समझना पड़ेगा कि वहाँ पे कैसा पार्टी सिस्टम है, सिंगल रूलिंग पार्टी है या मल्टीपल रूलिंग पार्टी है। सिंगल रूलिंग पार्टी मतलब हर जगह एक ही पार्टी रूल कर रही है, और मल्टीपल रूलिंग पार्टी मतलब हो सकता है जो पार्टी जीती वो उतने वोटों से नहीं जीत पाई तो उसने दूसरी और पार्टीज को ज्वाइन करके एक पार्टी बनाई, ठीक है। तो इसका काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है बिजनेस फर्म्स पे। Next point is political ideology and role of government. Ideology का क्या मतलब हुआ? थिंकिंग। अब अगर सिंगल रूलिंग पार्टी है तो उसकी आइडियोलॉजी, उसकी थिंकिंग सिमिलर होगी, ठीक है, तो पॉलिसीज उस हिसाब से फ्रेम करेगी, ठीक। अगर जो पार्टी है वो मल्टी डायमेंशनल है या मल्टी रूलिंग पार्टी है तो वो क्या उनकी थिंकिंग स्किल्स अलग होगी, तो यहाँ पे पॉलिसीज फ्रेमिंग में भी दिक्कत होगी और काफ़ी ज़्यादा चेंजेस भी होंगे पॉलिसीज में, ठीक, जिससे क्या होगा, बिजनेस को इकोनॉमिकली बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है, ठीक। फिर है पॉलिटिकल स्टेबिलिटी। अब पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसा, ऐसा तो नहीं है कि उस कंट्री में थोड़े थोड़े टाइम पे जो है पार्टीज चेंज होती रहती हैं, जैसे कि इंडिया में है एक फ्रीक्वेंट टाइम पे इलेक्शंस होते रहते हैं, तो क्या है जो रूलिंग गवर्नमेंट आती है वो अपने हिसाब से पॉलिसीज़ को चेंज कर देती है। जैसे कि अब जीएसटी है, पहले जीएसटी नहीं था तो क्या हुआ, बिजनेस फर्म्स को चीज़ों को अडेप्ट करना पड़ा, ठीक, तो काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आए, ठीक है। फिर है पॉलिटिकल रिस्क का भी ध्यान देना पड़ेगा। लास्ट है हमारा डोमेस्टिकेशन। अब डोमेस्टिकेशन का क्या मतलब हुआ, जैसे कोई फर्म अगर फॉरेन कंट्री में जाती है, ठीक, तो वो एक कॉम्पिटिटर की तरह ना जाके एक लास्ट पॉइंट है हमारा डोमेस्टिकेशन। अब डोमेस्टिकेशन का क्या मतलब हुआ कि कोई भी फर्म अगर कोई फॉरेन कंट्री में इन्वेस्टमेंट करती है, फॉरेन कंट्री में ऑपरेट करना चाह रही है, तो वो वहाँ पे कॉम्पिटिटर की तरह ना जाकर एक पार्टनर की तरह वहाँ पे काम करेगी। अब इससे क्या होगा, जो वहाँ की डोमेस्टिक मार्केट है वो इन्फ्लुएंस नहीं होगी और वहाँ के लिए कंपटीशन नहीं बढ़ेगा। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल हीरो होंडा का लेते हैं। हीरो क्या थी, एक इंडियन कंपनी थी, होंडा क्या थी, एक फॉरेन कंपनी थी। तो जो फॉरेन कंपनियाँ आई तो वो होंडा हीरो के साथ कंपटीशन नहीं किया, बल्कि एक पार्टनर की तरह उन्होंने इंडिया में काम किया था। ठीक है, तो इसी को कहते हैं हम डोमेस्टिकेशन। लास्ट है हमारा लीगल Environment. अब लीगल Environment क्या होता है? लीगल Environment बेसिकली क्या होता है, कोड ऑफ कंडक्ट जो कि बिजनेस की बाउंड्रीज को डिसाइड करते हैं कि कौन से बिजनेस कैसा, कैसा बिजनेस रन किया जा सकता है, कौन सा बिजनेस यहाँ फॉरबिडन है, कौन सी चीज़ों को यहाँ सेल आउट किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है, ये सब कौन बताता है, हमारा लीगल Environment बताता है। ठीक है, तो लीगल Environment में क्या क्या होता है, एक होता है हमारा कॉमन लॉ होता है और एक होता है हमारा civil law. Common law originated in UK और सिविल लॉ कहाँ हुआ था, रोमन्स में। कॉमन लॉ बेसिकली क्या बताता है, हमारे ट्रेडिशन, कस्टम्स और यूसेज के बारे में, और सिविल लॉ हमारा क्या बताता है, रूल्स जो कि बिजनेस को कंडक्ट करने में हेल्प करते हैं। एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं लीगल Environment के बारे में और उसका बिजनेस पे क्या इम्पैक्ट पड़ता है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल इंडिया में अल्कोहल का ओपनली एडवर्टीजमेंट करना अलाउड नहीं है। ठीक है, तो ये क्या है, एक तरह से लीगल बाइंडिंग है बिजनेस के ऊपर। तो बिजनेस फर्म्स या मार्केटर्स को ये सब चीज़ें एनालाइज करनी पड़ेंगी कि जिस कंट्री में वो ऑपरेट कर रहे हैं वहाँ पे क्या लीगल रिस्ट्रिक्शंस हैं, किन प्रोडक्ट्स को लेके सरकार काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट है या गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट है, किन चीज़ों को लेके रूल्स एंड रेगुलेशंस उनकी डोमेस्टिक मार्केट से अलग हैं। तो ये तो हो गया हमारा legal environment. Okay, so this ends up our session. ठीक है, आपका IBO-1 का फर्स्ट यूनिट कंप्लीट हो गया है। और अगर आपको किसी भी टॉपिक में कोई भी प्रॉब्लम आए तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे ज़रूर पूछ लीजिएगा। और जहाँ तक रही बात आपके असाइनमेंट की, तो मैं अपने ब्लॉग पे असाइनमेंट्स प्रोवाइड कर रही हूँ आपको, और उस पर IBO-1 और IBO-2 के असाइनमेंट्स ऑलरेडी कंप्लीट हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूँगी, आप बिल्कुल जाके उस वेबसाइट पे विजिट करिएगा। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much for listening. Bye bye and take care.